जनपर संबल के कुड़ फतेगड ठाना चेत्री में हुआ पिता पुत्री के अपहरण का मामला फर्जी। और बहन के अपहरण की रिपोर्ट दर्च कराई थी। जिसके बाद मामले की गंबीरता को देखते हैं पुलिस अधिश्चक यमना पशाद ने इस मामले में खुलासे के लिए तीन पी में घटे की ती जिसके बाद पुलिस ने राजबादूर को उसके साडू के लड़के रा चला जिसके बाद हमने उसे खोजा और वे कहीं नहीं मिलने पर शर्मिंदिगी और लोग लाज से बचने और समाज में बेजिती नहों तो मैंने परिजनों के साथ मिलकर ये सारी साजिश रची पुलिस ने इस मामने में साथ अभ्यूक को राज बहादूर अमरबती सुनील नीलम, धरमबती, बोजराज तता मुकेश को गिरफ्तार किया जिनके विरुद मुकदमा दर्चकर आगे की कारे रही की जारे ही है हमारे डिशनल स्पी और मैं स्वयम और साथ टीम हमारी सभी लोग सक्रिय रूप से लगे हुए थे सभी ने वहाँ जा करके जानकारी कठा की और इसमें अथक परियास करके इसका सफल अनावरण किया गया पूरा प्रकरण एक जूठा कूटरचित और एक ठेक तरीके से पनाया गया एक जाल था जिसको क्रेक किया गया और इसमें जो बैक्ती राज बहादूर था और उसकी लड़की दोनों को सकुसल वापस लाया गया और पूरे प्रकरण का पटा छेप किया गया ये फगी तरीके से एक अपहन कांड था जो इनके परिवार दोरा साजी स्कून रचा गया था इसमें जब पूस्ताच किया गया गया गहन पूस्ताच में प्रकरण निकल के आया कि जो इनकी लड़की थी वो किसी लड़के से लगातार संपर्ग में थी पांच महिने से इसे बचने के लिए कि हमारी बेजती हो गई है इसे बचने के लिए इन्हों ने पहले ढूनना फूरू कि या इनका मामा जो है मिलके खडियन के रूप में एक साजित त्यार किया इनोंने कि फर्जी तरीके से जो पिता है राज बहादूर उसका और लड़की का आपहन बता दिया जाए लोगों को पबलिक को भी और पुलिस को भी और उसके बाद दो एक दिन बाद वो स्वयम राज बहादूर वापस आ जाएगा और बाकी लोगों को बता दिया जाएगा कि अपरता अभी लड़की को छोड़े नहीं है इस तरीके से इन लोगों ने फर्जी माहौल बनाया और उसके बाद जो ये भोजपाल है इसने राज बहादूर को अपने साथ बैठा करके जो मुरादाबाद में इसके सा पुत्री बड़ी और जो बेटा है वो और ये इसका साला ये सम मिल करके सभी को बताने लगे कि दो बाइक सवार पहले इनों ने बताए कि दो बाइक सवार चार बदमास आए और पिता जो आगन में सो रहे थे उनको तमंचे के बलपे गारी में बैठा करके और उसी के साथ लड़की जो बाहर उनको रोकने के लिए पहुंची तो उसको भी मोटर साइकल से बैठा करके दो अलग अलग जिसाओं में लेके चले गए हैं और उसके बाद जब पुलिस पहुंची तो इनके बयानों में ही विरोधा बास मजर आने लगा जब लड़की ने बताया कि दो रोधा भास आ रहा था और इस तरीके से इनको गहनता से इसमें पूस्ताज प्रारा में की गई और इसमें सारे तथ्चो को हम लोगों ने बहुत गहनता से अनलाइज किया इनके पूरे परिवारी रिष्टेजारी के पहले पूरा डिटेल सिजरा बनवाया गया उनमें एक आपसी विवाद रहे हैं उनके फाई आर कंटेंट भी जितने लोग सामील रहे हैं उन सभी को पूस्ताज किया उनसे लाकट के बात चीत की कि कहीं उनका किसी का नासाजिस में हाथ हो तो हम लोगों ने जब इसको इनलाइज किया तो ये भी तथे गलत निकला फिर हम लोग की मदद से और मैनूल इंटेलिजेंस की मदद से लोगों से जब पूस्ताज किया और इनके बयानों के विरोधाभास को जिस्टिफाई किया तो ये पूरा प्रकन फेक आपरण का निकल के आया इस करम में इनको जो लड़का है पिता राज बहादूर इसको राहूल के घर स लाइन पार मुरादाबा से और जो लड़की है नीलम उसको जैवीर के घर से सूरे नगर लाइन पार मजोला से बरामत किया गया है इनको ला करके अब भी लिक कारवाईस में की जा रही है